कि नमस्कार दोस्तों वी एनकेडी स्टडी पोरोटल के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज हम सब इस वीडियो में जीके जीयस से संबंदित 20 अतिमतपुल प्रसनों के बारे में पढ़ेंगे इससे पहले हम सब दो भाग पढ़ चुके हैं और आज य मिल जाएगा वहां से आप लोग ज़योर देख लीजियेगा और दोस्तों आप लोग टेलीग्राम चैनल को जवरूर्ण कर लिजिए गा जिसमें डेली सभी लिंग को उस टेलीग्राम चैनल में पर प्रोवाइड़ कर दिया जाता है तो चलिए देखते हैं आज का पहला को कोश्चन दिया है भगवान बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति कहां होई थी तो देखिए भगवान बुद्ध को जो ग्यान की प्राप्ति होई थी वह बोध गया में होई थी कहां पर होई थी बोध गया में तो देखिए बोध गया में भगवान बुद्ध को ग्यान की प्र स्थाफना जो है स्वामी विवकानदड जी ने किय थे तो देखिए आर्य समाज स्थाफना कि ने किते थे तो देखिए अगला कोशन दिया है ने पंजाबी भासा की लीपी कॉन सी है वर बताइ यह पंजाबी भांसा की लिपी कौन सी है तो देखिए पंजाबी भांसा का जो लिपी है वह गुरु मुखी है क्या है गुरु मुखी तो देखिए गुरु मुखी जो है पंजाबी भांसा की लिपी है अगला कोशन देखते हैं देखिए अगला कोशन दिया है भारत की मुख्य भूमी का द दच्छिड़तम किनारा कन्या कुमारी है तो देखिए कन्या कुमारी जो भारत की मुख्य भूमिका दच्छिड़तम किनारा यानि सबसे दच्छिड़ी छोर पर जो है कन्या कुमारी है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं देखिए अगला कोश्चन है भारत में सबसे पहले सुर्य किस राजे में निकलता है तो देखिए भारत में सबसे पहले सुर्य जो है अरुडाचर प्रदेश में निकलता है कहां पर निकलता है अरुडाचर प्रदेश में तो इसको आप आगाला कोचन देखिए अगला कोचन दिया है इंसुलीन का प्रियोग किस बिमारी के उपचार में होता है तो देखिए इंसुलीन का प्रियोग जो है तो देखिये मधमें बीमारी के उपचार में इंसुलीन का परयोग होता है तो आप लोग इसको याद रखिएगा तो दोस्तों यदि आप लोग को या वीडियो अच्छा लग रहा है थे वीडियो को लाइक, सेहर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चलिए अ अगला कोशन दिया है बीहु किस राजय का परसिद्ध तेवार तो देखिए बीहु जो है असम राजय का परसिद्ध तेवार तो बीहु किस राजय का परसिद्ध तेवार तो देखिए बीहु जो है असम राजय का परसिद्ध तेवार है कि चलिए अगला कोशन देखिए देखिए अगला कोशन दिया है कौन सा बिटामीन आउले में प्रचूर मात्रा में मिलता है तो देखिए बिटामीन सी जो है आउले में प्रचूर मात्रह में मिलता है देखिए संत्रा हुआ नेवु हुआ और है आँ लागुए कि इन सभी में जो है वीटामिंट सी मिलता है तो इसको आप लोग याद रखेगा चलिए अगला कोशन देखते हैं देखें अगला कोशन दिया है भारत का प्रतम Gvikvernal जनरल कौन था तो देखिए भारत का जो प्रतम्न गर्वर्न हग लाड़ ये बेंटी जो था भारत का प्रतम गौवर्नर quarter जनेरल था है अगला कोशन दे belong के देखे अगल्हाक कोशन दिया है नो यख़ला कागज का आविस्कार किस देखे रहावा है मनले इस पहले कागज का आविस्कार जो है चीन देश में हुआ था का पर हुआ था शीन में हूआ था देखिए चीन का जो राजधानी वहा है बीजिंग तो देखिए इसको वियाद रखेगा चीन कर्यों जो राजधानी वहा है क je चलिए अगला frequencyन देखते हैं देखिए अगला Question है ग्रूतम बुद्ध का बच्पन का क्या नाम था तो देखिए गौतम बुद्ध का बच्पन का नाम था सिधार्थ था क्या था सिधार्थ देखिए सिधार्थ जो है गौतम बुद्ध जी का बच्पन का नाम था अगला कोचन देखिए देखिए अगला कोचन दिया है भारत में सशस्त्र बलों का सर्योच सेनापती कौन होता है तो देखिए भारत में ससस्त्र बलों का सर्योच सेनपती राष्टपती होता है कौन होता है राष्टपती होता है तो देखिए यह औरतमान समय में भारत के राष्टपती है वो है रामनास कोविन कौन है रामनास कोविन जो है औरतमान समय में भारत के राष्टपती है इसको भी आप लोग याद रखिएगा तो चलिए अगला कोशन देखते हैं देखिए अगला कोशन दिया है तो देखिए रताओधी किस बिटामिन की कमीशी होती है तो देखिए रताओधी जो है बिटामिन एक कमीशी होती है किसा से होती है बिटामिन एक कमीशी रताओधी होती है चलिए अगला कोशन देखते हैं देखिए अगला कोशन दिया है पोंगल किस राज का तेवार है तो देखिए पोंगल जो है वह तमिल नाडु राज का तेवार है तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं देखिए अगला कोशन दिया है गिद्दा और भांगडा किस राज के लोग निरते हैं तो बताए गिद्दा और भांगडा किस राज के लोग निरते हैं तो देखिए गिद्दा और भांगडा पंजाब राज के लोग निरते हैं तो दिया है टेली वीजन का आविश्कार किस ने किया तो देखिए टेली वीजन का आविश्कार जो है जेल वेरड ने किया था कितने तो जेल वेरड ने टेली वीजन का आविश्कार किया था तो इसको आप लोग याद रखिएगा देखिए अगला कोश्चन है देखिए भारत की पहली महिला साच का कौन थी पताए भारत की पहली महिला साच का कौन थी तो देखिए रजिया सुल्तान जो है भारत की पहली महिला साच का थी तो इसको आप लोग याद रखिएगा अगला कोश्चन देखिए कि देखिए कोश्चन दिया है मचली किसकी साहता से सांस लेती है तो बताएं मचली किसकी साहता से सांस लेती है तो देखिए मचली जो है गलफ़डों की साहता से सांस लेती है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं देखिए अगला कोश्चन दिया है इन कलाब जिन्दा बाद का नारा किस ने दिया तो देखिए इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा दिये थे वह दिये भगत सिंग ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिये थे चलिए अगला कोश्चन देखते हैं देखिए आज का यह हमारा अंतिम कोश्चन है देखिए कोश्चन दिया है जलिया वा वाला बाग हत्याकांड जो 1919 में अम्रित सर में अम्रित सर में वा था तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आगे हम कल देखेंगे तो यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर था चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों नमस्कार जैंज भारत